नमस्कार, आज हम जिस विषय का अध्ययन करेंगे वो है आपका जनसंख्या,न्यादर्श एवं न्यादर्शन। ये ऐसे आपके कंटेंट हैं आपके अनुसंधान के जिनके बिना अनुसंधान करना पॉसिबल नहीं होता है। और ये आप जानते रहिए, जब भी हम ऐसे रिसर्चेस करते हैं जिसमें हमको परीक्षण कराना हो और हमें रिज़ल्ट प्राप्त करना हो, आंकड़ों को प्राप्त करना हो या किसी के विचार प्राप्त करना हो, तो इनमें इन इन जो शब्दावलियाँ हैं इनका यूज़ किया जाता है। और हम आज इन्हीं का अध्ययन करेंगे कि हम वास्तव में ये होते क्या है। तो पहला आपका टर्म है जनसंख्या, दूसरा टर्म है न्यादर्श, तीसरा है न्यादर्शन। तीन टर्म्स को आज हम डिफाइन करेंगे किसमें, रिसर्च में। ठीक है, रिसर्च में जनसंख्या या पॉपुलेशन क्या होती है, न्यादर्श आपका सैंपल क्या होता है और न्यादर्शन सैंपलिंग टेक्निक क्या होती है, इसका हम आज अध्ययन करेंगे। तो जैसे पहले हम एक रिसर्च की बात करें तो रिसर्च, रिसर्च में दो प्रकार के आपके रिसर्च होते हैं, एक होता है क्वालिटेटिव, एक होता है क्वांटिटेटिव। तो क्वालिटेटिव में हम गुणों का अध्ययन करते हैं, ठीक, जिसमें शब्द हमें प्राप्त होते हैं, टेक्स्ट फॉर्म में जो हमें मिलती है चीज़ें वो क्वालिटेटिव होती है। दूसरी क्या होती है, क्वांटिटेटिव आपकी रिसर्च होती है, जैसे जिसमें हम आंकड़ों का संग्रह करते हैं, मतलब जो हमें नंबर्स मिलते हैं, किसी के स्कोरिंग मिलती है, जिसमें हम मीन मीडियन मोड लगाते हैं या टी टेस्ट लगाते हैं, काई स्क्वायर लगाते हैं और हम क्या करते हैं, रिजल्ट फाइंड करते हैं। तो बहुत सारी आपकी टेक्निक्स होती हैं, वो हम चर्चा करते रहेंगे कि रिसर्च के टाइप्स की। लेकिन जनरल टर्म जो आपके आते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है रिसर्च में, जैसे कि जनसंख्या क्या है। तो जनसंख्या को अगर आपको पूछ लिया गया कि एक शोध में जनसंख्या का क्या महत्व है या जनसंख्या किसे कहते हैं, ठीक है। दूसरा टर्म आपका आता है न्यादर्श क्या है या सैंपल क्या होता है, कि सैंपल से हम क्या समझते हैं और सैंपल का क्या योगदान होता है एक रिसर्च में। तीसरा आपका टर्म है न्यादर्शन। ये सारे आपके शोध अभिकल्प के अंतर्गत आने वाले हेडिंग्स के रूप में आप जानते हैं, लेकिन आज हम जानेंगे कि वास्तव में हमें शोध में इन शब्दों की ज़रूरत क्यों पड़ती है या ये शब्द क्या हैं, कैसे हम इन्हें डिफाइन करेंगे। तो जो आपका जनसंख्या होता है, जनसंख्या मतलब पॉपुलेशन, जनरली आप जानते हैं कि लोगों की संख्या को जनसंख्या मतलब जन की संख्या, जितने लोग हैं। लेकिन रिसर्च में जब हम इसको डिफाइन करते हैं तो रिसर्च में जनसंख्या क्या होती है, वह संख्या लोगों की या वह वो आपका समूह जिस पे हम रिजल्ट को क्या करते हैं, सामान्यीकृत या जनरलाइज करते हैं। जैसे हमारा रिजल्ट आया, हम एक एग्जांपल को लेके चलेंगे कि बोर्ड्स के एग्ज़ाम चल रहे हैं और बच्चों के तनाव स्तर का हम अध्ययन करते हैं और हमारा रिजल्ट ये आएगा, मान लीजिए कि हाँ बोर्ड के समय बच्चों के तनाव स्तर में वृद्धि होती है, तो जो जनसंख्या होगी, तो बोर्ड एग्ज़ाम में अगर हमने कक्षा दस के बच्चों को लिया तो कक्षा दस के समस्त बच्चे अगर आप कैटेगरी वाइज लेते हैं, जैसे जौनपुर जनपद के लेते हैं तो जौनपुर जनपद के कक्षा 10 के समस्त बच्चों के तनाव स्तर में क्या हुई, वृद्धि हुई, या उत्तर प्रदेश के समस्त कक्षा 10 के बच्चों के तनाव स्तर में क्या हुई, वृद्धि हुई, या भारतवर्ष के प्रत्येक कक्षा 10 में पढ़ने वाले बच्चों के तनाव स्तर में वृद्धि हुई। तो यहाँ जिसमें हमने रिजल्ट जिसको जनरलाइज किया, जिस पर जिस समूह को, उसको हम पॉपुलेशन कहते हैं। मतलब टोटल संख्या जो आपकी होती है वो पॉपुलेशन होती है। इसको समष्टि भी बोलते हैं। समष्टि या जनसंख्या दोनों एक ही चीज़ होती है। समष्टि मतलब समग्र जो हो, मतलब आपका जो समग्र है वही आपकी जनसंख्या है। जैसे कहेंगे भारत की जनसंख्या आ, क्या है, कितनी है, तो हम ये डिफाइन करते हैं ना कि हाँ इतनी है, इतनी है, यहाँ पे इतनी है, ठीक है, हमारे देश की इतनी है, इस देश की इतनी है। तो क्या कहते हैं, मतलब भारत में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या, भारत की जनसंख्या कहेंगे। वैसे रिसर्च जिन पर अप्लाई हुआ या उसका प्रभाव जिन पर पड़ेगा उसको उसकी जनसंख्या कहेंगे। तो हम क्या करते हैं, जिस पे जिसके लिए हम रिसर्च करते हैं, जैसे महिला समुदाय, पुरुष समुदाय, ग्रामीण समुदाय, शहरी समुदाय, या आपका पर्टिकुलर किसी क्षेत्र का है या किसी केस स्टडी कर रहे हैं, एक बच्चे का है, तो जिस पे जिसके लिए हम रिसर्च प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं कि हाँ ये रिजल्ट आएगा तो इनके लिए आएगा, तो जो टोटल होंगे वही क्या होंगे, आपकी जनसंख्या या समष्टि। तो ये समष्टि क्या और टोटल, इसमें आपके सारे लोग आ जाएंगे जो जिनका क्या आप जिनके लिए अध्ययन कर रहे हैं और जिनके बीच की समस्या और समाधान करने के लिए आप क्या कर रहे हैं, अनुसंधान करते हैं। अनुसंधान करते किसके लिए, पूरी जनसंख्या पे प्रभाव को सामान्यीकृत करने। सामान्यीकृत मतलब क्या, वो चीज़ सब पे लागू होगी। जैसे हमें आ, किसी पर्टिकुलर क्षेत्र का कोई बच्चा ले लीजिए और हमें ये देखना है कि उसका समायोजन स्तर क्या है, मतलब उस कैसा एडजस्ट करता है। तो हो सकता है ठंडे प्रदेश का है और गर्म प्रदेश, दो दो प्रकार के आपने बच्चे ले लिए। तो हमारा रिजल्ट ये निकला कि ठंडे प्रदेश के जो बच्चे होते हैं, क्योंकि वहाँ एटमॉस्फेयर ज़्यादा ठंडा होता है, तो वो समायोजन ज़्यादा अच्छे करते हैं, एज्यूम करती हूँ, ठीक है, कि वो समायोजन ज़्यादा करते हैं। तो ये जो ठंडे प्रदेश के बच्चे होंगे वो सारे ठंडे प्रदेश के बच्चे जो होंगे, जिन पे हम कहेंगे कि हाँ समस्त ठंडे प्रदेश के बच्चे, तो वो समस्त जो होंगे वो क्या होंगे, वो आपकी जनसंख्या होंगे। अभी फिर से मैं नीचे स्टेप से ऊपर आऊँगी, थोड़ा सा जो आपका कंफ्यूजन है वो भी दूर हो जाएगा। अभी धीरे धीरे आप पढ़ते रहिए। दूसरा टर्म आपके क्या है, न्यादर्श। तो न्यादर्श क्या होता है आप समझिए। न्यादर्श को इंग्लिश में कहते हैं सैंपल।
तो कहते हैं ना, दवा की टेस्टिंग हुई तो सैंपल लेते हैं, ब्लड की टेस्टिंग करते हैं तो सैंपल लेते हैं। अब जैसे हमारा, हमारे अंदर कौन सा रोग है तो हमें पता करना है, डायग्नोस करना है कि हमारे आ, हमें हमें टाइफाइड हुआ कि मलेरिया हुआ कि ब्लड शुगर हुआ कि हमारा हीमोग्लोबिन कम है, तो पूरे शरीर का ब्लड क्या है हमारा हमारा प्रतिनिधित्व करेगा, तो समग्र हमारी जनसंख्या मतलब पूरा ब्लड। अब पूरा ब्लड निकाल के तो टेस्ट कर नहीं सकते कि निकाल देंगे, अरे भैया मर जाएंगे हम, मत निकालिएगा। तो क्या पूरी बॉडी के ब्लड से हम थोड़ा सा क्या लेते हैं, सैंपल। तो सैंपल या न्यादर्श लेते हैं, उस न्यादर्श पे क्या करते हैं हम, टेस्टिंग करते हैं। तो टेस्टिंग करते हैं जब, तो वो जो रिजल्ट निकलता है कि नहीं इनकी हीमोग्लोबिन कम है, इनको पीलिया का खतरा है, जैसे आठ है, नौ है, या इनका शुगर लेवल 160 प्लस है, 180 प्लस, 200 प्लस है, तो इनको ब्लड शुगर है। तो क्या किसी सिर्फ सैंपल पे होता है? नहीं, ये पूरे ब्लड का होता है। तो यहाँ पे सैंपल क्या होगा, इसी से वो समूह जिस पे हम अध्ययन करेंगे वो छोटा समूह। जैसे 50 बच्चों की क्लास है और दूसरे 50 बच्चों की क्लास है, तो या तो हम एक प्रकार से ऐसे स्टडी कर सकते हैं कि 50-50 को भिड़ा दें, हम्म कुश्ती लड़ा दें तो जो मज, मजबूत होगा, या तो हम क्या करें, सैम्पलिंग करें कि इनसे पांच आएंगे, इनसे पांच आएंगे, ये दोनों लड़ेंगे। तब भी क्या जीतने वाला जब जीत जाएगा एक, तो कहेंगे ये क्लास पूरी जीत गई, ये नहीं कहेंगे वो पांच बच्चे जीत, क्या कहेंगे वो पूरी क्लास जीत गई। वैसे ही ब्लड निकालेंगे पूरे बॉडी से, तो वो जो सैंपल होगा उसमें जो चीज़ें फाइंड होंगी आपको वही मानी जाएंगी। क्या हमारे शरीर में वही रोग, हमारा शरीर उन्हीं रोगों से ग्रसित है। तो इसी जनसंख्या से छोटा समूह जो हम टेस्टिंग के लिए निकाल लेते वो क्या होगा, सैंपल। जैसे ये जनसंख्या क्या हुई, पूरे शरीर का रक्त, और न्यादर्श क्या हुआ, वो सैंपल जो परीक्षण योग्य लिया गया, जो या परीक्षण के लिए लिया गया, मतलब टोटल आपका जो होगा वो पॉपुलेशन होगा, और उसमें से अगर हमने दो ले लिया, चार ले लिया, तीस ले लिया, चालीस ले लिया, पचास ले लिया, तो वो क्या होगा, न्यादर्श या सैंपल। सैंपल का जो कंडीशन होता है वो ये होता है कि माना जाता है कि जो सैंपल होता है वो पूरे पॉपुलेशन का प्रतिनिधित्व करता है। जैसे क्या अगर आपका ब्लड ग्रुप ए है तो जो सैंपल निकाला तो वो बी ब्लड ग्रुप का होगा, या आपके शरीर में कोई शुगर है तो क्या उसमें से कोई इतना सा ब्लड निकाले और टेस्ट करे तो शुगर नहीं निकलेगा? वही चीज़ सैंपल के साथ भी होती है कि अगर आपका पॉपुलेशन टोटल मान लीजिए महिला है और वो महिला जो है वो किसी एक प्रमुख गुण का प्रतिनिधित्व करती है। तो जो उसमें से आप दस लेंगे, बीस लेंगे, पचास लेंगे जो सैंपल के रूप में, तो क्या होगा, वो वो ऐसा होना चाहिए कि उन पूरी महिलाओं के उन गुणों का प्रतिनिधित्व करे जिसका हम अध्ययन करना चाहते हैं। जैसे महिलाओं में पंचायत के गुण, पंचायत करने का गुण देखें तो ऐसा होता है ना कि सभी महिलाएं पंचायत करती हैं, तो ये तो आपका रिजल्ट है। तो हम पता चले इस पर रिसर्च करने चले तो क्या करेंगे, आ, कहेंगे कि आ, हमारे गांव की समस्त महिलाएं पंचायत करती हैं। हम्म तो पंचायत करती हैं तो हर महिला को बुला के नहीं देखेंगे ना, आपका कॉस्टली भी पड़ेगा। कर सकते हैं, सबसे अच्छा तरीका यही है कि सबको करिए, लेकिन कॉस्टली पड़ेगा भाई। अब पूरे देश का करना हो, पूरे विश्व का करना हो तो क्या करेंगे। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि वो जो हम सैम्पलिंग करते हैं, मतलब हम किसी टेक्निक से कुछ लोगों को निकालते हैं और फिर उन पे अध्ययन करते हैं और पता चला हाँ वो पंचायती निकल गई, तो हम कहेंगे नहीं पूरी महिलाएं गांव की क्या है, पंचायत, पंचायत बहुत करती। तो इस प्रकार से आपके रिजल्ट आते हैं। तो पॉपुलेशन मतलब टोटल, और उसमें से वो समूह जिस पे हम अध्ययन करना चाहते हैं, पहले कंडीशन, दूसरा वो समूह जो इनके उन गुणों का प्रतिनिधित्व करे जिसका हम अध्ययन करना चाहते हैं, वो आपका क्या होगा, न्यादर्श या सैंपल। तीसरा जो टर्म आता है आपका न्यादर्शन, इसको क्या कहते हैं, सैंपलिंग टेक्निक। सैंपलिंग टेक्निक क्या होती है आप समझ लीजिए। अब कहें कि अब महिलाओं पर ही अध्ययन कर रहे थे हम, तो अब मैं भी बहुत पंचायत करती हूँ इसलिए मैं मेरे पे अध्ययन कर रहे थे, तो बहुत सारे थे अब की महिलाएं, बहुत सारी महिलाएं थी। तो हमने कहा कि हमें सैंपल लेना है, तो जो मैं जानती थी कि ये बहुत पंचायत करती है और ये मेरे नाक कटा दे देगी कि हाँ सारी महिलाएं क्या करती हैं, पंचायत करती हैं। तो मैंने कहा ये, ये इसको मत लो, उसको लो, उसको लो, जो जो सीधी सीधी थी। मैंने बीस पच्चीस उन्हीं को क्या किया कि सैंपल के लिए दे दिया कि नहीं इनको लीजिए, इनको लीजिए, इनको लीजिए, आप जाइए अध्ययन करिए। और वो क्या करेंगे, उस पर अध्ययन करेंगे और पाएंगे क्या कि जो पंचायत करने वाली महिला, जो महिलाएं हैं ये पंचायत नहीं करती। तो किसी विधि से हमने चुना ना कि हाँ ये देखिए ये जो है ये कम पंचायत करती है, इसको भेज दो, हम लोग जीत जाएंगे कि नहीं हम लोग पंचायत नहीं करते। तो क्या था, एक सोद्देश्य था या सुविधा अनुसार या किसी टेक्निक से, किसी तकनीकी से हमने लिया। इसी को क्या कहते हैं, न्यादर्श। मतलब जिस विधि से जनसंख्या से न्यादर्श को निकाला जाता है उसे कहते हैं न्यादर्शन या सैंपलिंग टेक्निक। अब आप समझिए आगे की बात, समझ में आया ना जनसंख्या क्या है, टोटल, उसमें से कुछ जिस पे अध्ययन करना है या कुछ जो इसके गुणों का प्रतिनिधित्व करे। फिर अब उसको निकालने का कोई तरीका होगा, वही तरीका क्या है, टेक्निक क्या है आपकी, न्यादर्शन या सैंपलिंग टेक्निक। अब आगे समझिए थोड़ा सा विस्तृत बात। हमारी जो, हमारा जो शोध होता है उसकी विश्वसनीयता निर्भर करती है किस पे, न्यादर्शन पे। क्यों? जिस प्रकार के सैंपल आप लेंगे, क्योंकि अध्ययन उन पे करना है, ठीक, जिस प्रकार के आपके न्यादर्श रहेंगे उसी प्रकार से आपका जो प्रभाव है, जो रिजल्ट है वो प्रभावित होगा। तो हमको क्या चाहिए कि हम अपनी सुविधा देखें कि हम वस्तुनिष्ठता देखें, विश्वसनीयता देखें, देखें कि शोध अच्छी तरह से हो रहा है कि नहीं। तो हम ऐसी तकनीकों से हमें लेना चाहिए न्यादर्श जो एक अच्छा रिजल्ट, सही रिजल्ट दे, कोई चीज़ छुपाए ना। तो जो न्यादर्शन होता है, आगे चर्चा करेंगे, लेकिन यहाँ शॉर्ट में हम देख रहे हैं कि जो न्यादर्शन होगा वो क्या है। तो न्यादर्शन वो तकनीक है जिससे जनसंख्या से न्यादर्श को निकाला जाता है। तो ये दो प्रकार का होता है, प्रसंभाविक और अप्रसंभाविक। प्रसंभाविक या प्रोबेबिलिटी मेथड और अप्रसंभावित मतलब नॉन प्रोबेबिलिटी मेथड। दो प्रकार से हम क्या करते हैं, न्यादर्श, न्यादर्श को पूरी जनसंख्या से खींच के लेते हैं और उन पे अध्ययन करते हैं जबरदस्ती। <laughs> जबरदस्ती नहीं करते, ये एक प्रोसेस होता है, ठीक है। अब थोड़ा बहुत, बहुत ज़्यादा आपको बोरिंग लगता होगा, जैसे बच्चे रहते हैं तो ज़्यादा इंटरटेन होता है, क्योंकि बच्चे अब आप सामने रहते हैं तो ठीक है, अब वहाँ से अब पता नहीं क्या मुंह बना रहे हैं, अरे पता नहीं क्या पढ़ा रही है, कैसा समझा रही है, तो ये सब प्रॉब्लम मुझे भी लगता है। नहीं आप बोर नहीं हो, लेकिन हाँ इंपॉर्टेंट है तो प्लीज़ बहुत ज़्यादा गाली मत दीजिएगा, तो मैं पढ़ा दे रही हूँ, ठीक है। आपको समझ सकते हैं, समझ सकते हैं, नहीं बहुत सारी वीडियोज़ इस पर अवेलेबल होंगी आपकी, आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो दो टेक्निक से हम न्यादर्शन देखते हैं, न्यादर्शन क्या, न्यादर्शन मतलब वो तकनीक जिससे हमने जनसंख्या से क्या लिया, न्यादर्श लिया। दो प्रकार से, एक है प्रोबेबिलिटी मेथड, एक है non probability method. Probability method वो मेथड है जिसमें आपका प्रोबेबिलिटी लगता है, जैसे ऐसा नहीं मतलब कि रैंडम, आप ये नहीं कि हम इनको ही चुनेंगे, उनको चुनेंगे, मेरे पड़ोस के इनको चुनेंगे, ऐसा नहीं, रैंडमली आप चुनते हैं, ये नहीं कि हाँ किसी उद्देश्य से चुने या सुविधा से चुने। जैसे प्रोबेबिलिटी क्या होता है कि आपने पढ़ा होगा गणित में टोटल होता है, जैसे कहते हैं कि लाल पीला काला कई ठो है, तो इसमें कहेंगे दो लाल गेंद निकालने की प्रायिकता क्या है, तो वो दो लाल गेंद कोई भी हो सकती है, समझ रहे हैं? जो मैथ के स्टूडेंट होंगे वो समझ रहे होंगे, जो नहीं है वो भी समझेंगे। क्यों? क्योंकि ये इतना कठिन भी नहीं है। हमें समझना है कि प्रोबेबिलिटी क्या है। प्रोबेबिलिटी मतलब रैंडमली, यहाँ रिसर्च में कि रैंडमली पूरे सारी पॉसिबिलिटी कितनी है कि हम किसी को भी चुन सकते हैं। मतलब जैसे एक को चुना तो भी उसकी बाकी दूसरे की चुने जाने की भी पॉसिबिलिटी उतनी ही होनी चाहिए। यहाँ पार्शियलिटी नहीं होगी, यहाँ सिर्फ पॉसिबिलिटी होगी और हर एक ये पॉपुलेशन के हर एक कैंडिडेट की पॉसिबिलिटी होगी वहाँ सैंपल के रूप में आने की, मतलब कोई भी आ सकता है, ये हमें नहीं पता कि कौन आएगा। और अगर हम यही प्रोबेबिलिटी ख़त्म कर देते हैं तो वो नॉन प्रोबेबिलिटी मेथड कहा जाता है कि मतलब हाँ, जैसे ऐसे आपकी चीज़ें भी हैं जिसमें हमें नॉन प्रोबेबिलिटी मेथड लेना है। जैसे दिव्यांगों पे आपको अध्ययन करना है तो हर विद्यालय में आप कहेंगे कि इसी इस ये हमने लॉटरी रखी और इस विद्यालय का नाम लिखा, इसमें से तीस आपके क्या होंगे, स्टूडेंट होंगे दिव्यांग, तो पता चला उनके यहाँ तीस न हो, तो हमें सोद्देश्य उसमें अपनाना पड़ेगा कि ऐसे विद्यालय जहाँ पे दिव्यांगों की संख्या तीस हो या जैसे दिव्यांगों का विद्यालय हो, वहीं से हम अपनी सैम्पलिंग कर सकते हैं, वहीं से क्या हम सैंपल ले सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें, दो आपकी टेक्निक कौन हुई, प्रोबेबिलिटी और नॉन प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी मतलब क्या, प्रसंभावित प्रतिचयन, जिसमें सबके आने की संभावना बराबर हो। बहुत मैथ नहीं पढ़ाऊंगी इसमें, क्योंकि प्रोबेबिलिटी आपका क्या है आप जानते हैं, जो पढ़े होंगे, नहीं पढ़े होंगे तो आप पढ़ लेंगे। यहाँ पे हमें उस प्रोबेबिलिटी से बस इतना समझना है कि ऐसा मेथड जिसमें हर प्रत्येक कैंडिडेट के आने की जो पॉसिबिलिटी हो, संभावना, वो समान हो। जैसे लॉटरी मेथड, अब इस एक विधि से आप प्रोबेबिलिटी मेथड बहुत आसानी से समझ जाएंगे। लॉटरी में कहते हैं कि अंताक्षरी खेलेंगे जी, नहीं अंताक्षरी नहीं खेलेंगे, गेम खेलेंगे जिसमें सबको गाना गवाना है। तो क्या करेंगे कि सारे स्टूडेंट का नाम लिख के चिट, एक समान दिखने वाली चिट, मतलब ये नहीं चीटिंग की लाल इनकी पीली डालो ताकि इनकी निकाल लें, ऐसा वैसा नहीं, मतलब क्या इक्वल आप डाल देंगे। फिर आप समझिए थोड़ा सा टेक्निक क्या होती है। लोग ऐसे ही कह देते हैं कि ऐसे सैम्पलिंग टेक्निक ऐसे होती है वैसे होती है। जब आप उसमें डालते हैं हाथ, ठीक है, तो हाथ डालते हैं तो आपको क्या दिखता है कि कोई भी हम उठा सकते हैं, आप हाथ ऐसे वैसे करके एक निकालते हैं, नाम खोलते हैं, तो मान लीजिए पहला सैंपल हमारा वो हो गया, चलिए आप आइए, आप, आपका टेस्ट लेंगे हम, हम्म, दूसरा, फिर दूसरा निकालना है, तो जो निकाल लिया है अगर उसको निकाल लिया तो एक तो कम हो गया उसमें, तो दूसरे की पॉसिबिलिटी तो गलत हो जाएगी। फिर से उसको डालिए और सारा डाल के फिर से खंगालिए और फिर से दूसरा निकालिए, तो दूसरा जो निकलेगा तो वो भी आपका क्या प्रोबेबिलिटी रैंडम है, ये मैंने थोड़ी ज़बरदस्ती किया है, ये ऑटोमेटिकली आपका भाग्य है कि आप मेरे टेस्ट के योग्य लग रहे हैं और आप, आप पे मैं शोध करूँ। नहीं, ऐसा है ना कि इसमें पॉसिबिलिटी सेम रखने के लिए हमें बार-बार उसको इक्वल करके फिर निकालना चाहिए, और हम ऐसे ऐसे करके जब मान लीजिए तीस लेना है, चालीस लेना है तो निकाल सकते हैं। तो ये भी क्या है, एक प्रासंभाविक एक प्रतिचयन विधि। इसके अलावा क्या है, टैबुलेशन या सारणीय विधि।
सारणीय विधि में क्या करते हैं, टेबल बनाते, कई ऐसे रैंडम नाम नाम टेबल टेबुलेशन करेंगे, कई सौ टेबल लेंगे और रैंडमली उसमें से टिक आप क्या कर लेंगे, चूज कर लेंगे कि हमें ये न्यादर्श के रूप में चाहिए। अगर टेबल बना के इस प्रकार से आप रैंडमली चूज करते हैं बिना किसी पक्षपात के, बिना किसी भेदभाव के, रैंडम रूप से, मतलब किसी पे किसका कंट्रोलिंग नहीं हो कि नहीं ये यही बार बार आ रहा है, तो इस इस प्रकार की आपकी जो विधि होती है वो सारणीय विधि होती है। इसके अलावा कौन सी विधि होती है, स्तरीकृत विधि होती है। तो स्तर बांटते हैं और उस स्तर के अनुरूप क्या उसका इक्वल करके आप नंबर डिवाइड करते हैं और देखते हैं कि हाँ ये ग्रुप ग्रुप वाइज भी बांटते हैं, ठीक है। तो कई प्रकार से आप बांटते हैं। क्लस्टर आपका होता है, ये भी क्या होता है, प्रोबेबिलिटी मेथड होता है, गुच्छ गुच्छे की तरह, हाँ क्लस्टर बनाते हैं, ये क्लस्टर वो क्लस्टर, फिर उसके बाद फिर क्या करते हैं, जैसे स्नोफॉल ऐसे मारते नहीं आप स्नोबॉल, उसका भी एक मेथड होता है। मतलब बहुत सारे रैंडम आपके मेथड होते हैं किसके, प्रतिचयन के। तो प्रतिचयन के विधियों में फिर से बताऊंगी, लेकिन यहाँ हम जनरली जो पढ़ रहे हैं तो आपको थोड़ा बहुत जानना चाहिए। फिर जब हम आते हैं अप्रसंभावित विधियों में, तो उसमें हम लेते हैं एक स्वोद्देश्य, दूसरा लेते हैं सुविधानुसार, ऐसे करके ऐसी विधियां जिसमें हम अपने से बिना रैंडम के, नॉन प्रोबेबिलिटी, इसमें ज़रूरी नहीं कि सबकी प्रोबेबिलिटी सेम हो, इसमें सबकी प्रोबेबिलिटी सेम नहीं होती है। अगर इस प्रकार से हम जनसंख्या से न्यादर्श को निकालते हैं तो इस न्यादर्शन की विधि को नॉन प्रोबेबिलिटी मेथड या अप्रसंभावित प्रतिचयन कहते हैं। इसी प्रकार से अगर आपने सही तरीके से रैंडम सैम्पलिंग की है तो आपकी जो टेस्ट की रिलायबिलिटी है वो बढ़ी रहती है, मतलब आपका जो शोध है वो वैध विश्वसनीय होता है, लोग उस पर ट्रस्ट ज़्यादा करते हैं और उसकी सही होने की संभावना ज़्यादा होती है, उसके जो जनरलाइजेशन होता है रिजल्ट का वो ज़्यादा एक्यूरेट होता है। लेकिन आप नॉन प्रोबेबिलिटी करते हैं तो ये थोड़ा सा आपको संशय में डाल देता है कि अगर हाँ योग्यता अनुरूप किया है या सुविधा अनुरूप नहीं किया, मतलब आपने उसकी आवश्यकता अनुरूप किया है, तो बहुत सारी चीज़ें अगर काफ़ी हद तक हम इसको बहुत एक्यूरेट करें तो कर सकते हैं, लेकिन इसकी अपेक्षा मतलब प्रसंभावित के अपेक्षा अप्रसंभावित जो होता है वो कम रिलायबल होता है, कम वैध होता है, ठीक है। तो ये आपके थे जनसंख्या, न्यादर्श और न्यादर्शन। और इसके आगे आपको जो पढ़ने हैं वो आपके हैं शोध के कौन-कौन से प्रकार होते हैं और शोध की कौन-कौन सी विधियाँ होती हैं। पहले हम जनरल टर्म भी यूज़ करेंगे कि कौन-कौन से टर्म यूज़ कर रहे जाते हैं, उसको हम जनरली समझेंगे। देखिए कि बुक्स में सब भरा पड़ा है, यहाँ अगर आपको कम अगर उसमें समझ में आ रहा है तो मैं कोशिश करूँगी कि आपको मैं यहाँ पे समझाऊँ, और नहीं समझ में आता तो फिर कमेंट बॉक्स में डालिए। सेम टॉपिक पे दो से तीन वीडियो भी मैं दे सकती हूँ। बस आप क्या करिए, समझ लीजिए और इस बार क्लियर हो जाइएगा। बस इसी के साथ आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।